हालो फ्रेंड्स मैसेब डॉक्र सुनील तावार कंसल्टेंट एंट एंट एंड राइनोप्लास्टी सर्जन दोस्तों आज हम माई नोज माई लाइफ प्रोग्राम में डिसकस करेंगे एक बड़ी ही एक इमर्जेंसी सिच्वेशन नोज से रिलेटेड नोज ब्लीडिंग क्य है नोज ब्लीडिंग क्या नोज ब्लीडिंग के कारण है कैसे इसका मेनेजमेंट है बट दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकोन को प्रेस करना ना भूले जिससे आने वाले नए वीडियो की आपको ज नहीं होगा नोज ब्लीडिंग नोज के आगे के हिस्से से नाक से खून का बहना जो है उसको नोज ब्लीडिंग नेजल ब्लीडिंग और एपिस्टेस नकसीर ऐसे बहुत सारे नाम से जाना जाता है नोज के आगे के हिस्से से खून का बहना नोज ब्लीडिंग है दोस्तों यह जो Nose Bleeding है वो दो तरीके से इसकी presentation होती है एक होता है एंटीरियर नैजल ब्लीडिंग यानि आगे के Nose का जो आगे के होल है उससे ब्लड का निकलना दूसरा है Posterior Niesal Bleeding बहुत बार नाक के पीछे के इसमें जब ब्लीडर पीछे होता है तो मुह से खून आना जो है वो P के क्या कारण है क्यों दोस्तों जो नोज ग्लिडिंग है अगर जली सकते हैं दूसरा है जो डेखे चा और कोने पिलिक चली जाती है उसके कारण तो pediatric age group में trauma जो है वो एक common nose bleeding का कारण होता है अगर adult situation में अगर discussion करते हैं तो दोस्तों जो first जो most common जो reason होता है nose bleeding का that is the blood pressure uncontrolled blood pressure so दोस्तों ये दो important reason होते हैं nose bleeding के इसके अलावा भी बहुत सारे कारण होते हैं जैसे बहुत बार nose के अंदर कोई mask बना हुआ है बहुत बार जो है वो खून से related जो है blood pressure है ये जो है common जो region होते हैं जिसके कारण जो है nose bleeding होती है थर्ड important thing दोस्तों nose bleeding कैसे होता है क्या उसकी प्रकरिया है दोस्तों जब अपनी अपना जो nose है nose का जो आगे का जो हिस्सा है अंदर जो septum है उसकी जो mukoja है जो नाग को दो पार्ट में डिवाइड करता है वहाँ बार पर अपने जो है kūn की नसे होती है जो little serie होते हैं जिसके अंदर जो पून की नसे होती है हम बहुत बार क्या होता है या तो nose picking के करण या nose में उंगली देने की करण और trauma के करण और बहुत बाब क्या होता है कि dry अंदर की mucosa होने के करण जो है वो नोज की जो नसे हैं, जो वैंस हैं, वो फट जाती हैं, जिसके कारण नोज ब्लीडिंग होता है, दूसरा, अगर कोई आदमी जो है ब्लड पेसर की मेडिकेशन्स ले रहा है, तो कई बार क्या होता है, कि इनसान जो है, विमन बिंग है, खुद भी जो है अपने ब्लड प जो है, पहले जो गोली के कारण कंट्रोल था, वो सीवेर जो है, वो राइज हो जाता है, या बहुत बार क्या होता है, कि पेशेंट्स को जो है, वो एंग्जाइटी के कारण किसी परस्नल इश्यू के कारण भी जो है, ब्लड पेसर शूट कर जाता है, तो इसमें यह जो न वो डिदिंग की प्रक्रिया है वह उर्प्रामा और बलड प्रेसर के कारण ये जो नोज की जो वेंस अपनी जो टेर हो जाता है उसके कारण जु है वह नोज ब्लिडिंग होती है यह उसकी प्रक्रिया है Janeiro marketing जी जो है इसके management में सबसे जो है first most important चीज जो है जो है जहां पर epistaxis हुआ है उस emergency situation को handle करना सबसे पहले तु assure the patient चिंता नहीं करें और at least जो nose की bleeding है उसमें उस patient के nose का आगे का part है उसको pinch कर लेना चाहिए like this nose को कह दबा लेना चाहिए at least 10 minutes तो nose को दबा लेना चाहिए दोस्तो 30-40% cases के अंदर दो या तीन बार ये प्रक्रिया करने से nose की bleeding हो रुक जाती है और उसके बाद में जो है आप उसके management के लिए जो भी nearby चिकित सके वहां पे जो है आगे आपको जो है उसका treatment कराना चाहिए दोस्तो एक बहुत ही महतोपून बात है कि अगर किसी को nose bleeding होता है और अगर किसी की nose से continue blood trickle कर रहा है usually देखने को मिलता है उस patient को लिटा दिया जाता है और उसको लिटाने के बाद वो bleeding जो है वो nose से आगे नहीं आके वो सारी bleeding नाग के पीछे सी जाके अपने गले में चली जाती है थोड़ी देर बाद जो है वो जो blood है वो जो है उसकी vomiting होती है वो सिस्पुटम के साथ और patient और वो situation वो इतनी panik हो जाती है कि कून की उल्टी है भी start हो गई अभी नाग से कून आ रहा था तो इसलिए कभी भी patient को लिटाना नहीं है उस patients को आप वास्बेशन में आ पिर आप डॉक्टर को दिखा सकते हो जब patient हमारे पास आता है तो सबसे पहले उसका जो है उसका diagnosis बनाया जाता है उसकी history ली जाती है कि patient को कोई आधर trauma हुआ है कोई accident हुआ है या जो patient को कोई blood pressure की कोई गोली तो नहीं चल रही है वो सारा करके उसका एक diagnosis बनाया जाता है आ जब उसका diagnosis बन जाता है उसके बाद में क्या है कि जो है नोज को जो जो त्रीटमेंट है उसमें क्या है कि ब्लीडिंग जहां से हो रही है उसको वहां से सील कर दिया जाता है जैसे कोई pipe leak कर रहा है आपने उसको erudite या उससे सील कर दिया ऐसे उसको endoscopy cotarization बोलते हैं जिस दोश्तों अभी भी जैसे रूरल एरिया में जहां पे डॉक्टर्स के पास कोंअ की ऊहीं नहीं होथी तो वह बहुत का बार या गौज रपण जते है अन्चेर्पनी और्य दोखिर से और सिर्फ ब्लेडिन को हैि आपके दोगी कि बीडिंग में और चल वीडिंगा जो रुख की बिलीडिंग है तो उसका इचने गना होता है और पेशने यह ने के बाद भाछी का टूश्च में एया जो अधरु दोस्तो यह स्थिप्र इमपोर्टेंट चीजा गर को है उसको अगर ब्लड पेसर की मेडिकेशन चल रही है तो अपनी ध्यान रखें कि अपनी जो ब्लड पेसर की गोली है उसको आप मिस नहीं करें उसको आप बंद नहीं करें बिना किसी चिकित सक के सला है और अगर आपको ब्लड पेसर की टेबलेट चल रही है फ्रक्वेंटली आ होता है कि आप गोली ले रहे हो आपकी नजर के अंदर आप टैबलेट्स ले रहे हो और टैबलेट लेने के बावजूद भी जो है नोस से ब्लीडिंग हो जाती है ऐसे सिच्वेशन में जो आप गोली ले रहे हो वो उस आपके blood pressure को control करने के लिए परियाप्त नहीं है तो आपको वो जो गोली है उसको अपने चिकत्सक के बाद जाके या तो उसका सार्ड चेंज करवाना होता है या उस गोली की जो है मात्रा चेंज की जाती है तो उसको जो है हमेशा आप अगर चिकत्सक से दिखा रहे हैं उससे आप जुड़े रहे हैं ताइम पे उसको दिखाते रहे हैं अपने जो है प्रूटिन कुछ बॉडी चेक अपस आप कराते रहे हैं और जो बच्चों में ब्लेडिंग होती है वो यूजवली कहा है तो नोज में इंजूरी नहीं हो अधर इंपोर्टेंट थिंग कि जो बच्चे में जो ब्लेडिंग होती है तो बहुत बार जो नाक की अंदर की जो म्यूकोज़ा है वो ड्राई होती है तो उसके लिए सिंपल जो है ओइंटमेंट लाइक नियो स्प्रिन ओइंटमेंट है या जैसे वह भी नहीं हो तो आप एट लिस्ट वैसलीन भी आप लगा सकते हैं और बच्चे को थोड़ा सा उबजरु करना चाहिए कि वह जो बार बार नोज में उंगली तो नहीं देगा थर्ड बहुत बार क्या होता है कि बच्चे के नोज में कई बार क्या है फोरेंट बोडी भी होता है कुछ फोरेंट बोडी उसने डाली हुई होती है उसके करण भी जो है नोज के अंदर जो है ब्लीडिंग होती है तो उसका भी आपको देखके जो है उसका अवोई कर सकते वे तो दोस्तों ये था about the nose bleeding क्या है nose bleeding और कैसे उससे बचा जा सकता है So I hope this all information is useful for you. But you can share this information with your family, your friends and colleagues just to create awareness about this emergency situations of the nose bleeding. And जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जिसे आने वाले वीडियो की फ्रदर इंफर्मिशन मिलती रें थेंक यू